मीरजापुर के अहरोरा थाना क्षेत्र के सरिया ग्राम में बीती रात करीब 11 बजे लाठी डंडे ठोका पत्थर से प्रहार कर 23 वर्षीय युवक संजय बिंद पुत्र राम वृक्ष बिंद की निर्मम हत्या कर दी गई। इस मामले में नौ लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर नामजद तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है। हत्या का कारण घर के दरवाजे पर बिजली का पोल लगाने से मना करना बताया जा रहा है। करीब पाँच माह पूर्व दोनों पक्षों में हुआ विवाद बताया जा रहा है। अहरोरा थाना पुलिस को दी गई तहरीर में लिखा गया है कि 20 दिसंबर की रात्रि मेरा लड़का संजय बिंद उम्र 23 वर्ष जो बाजार से घर आ रहा था, इसी दौरान गांव के ही रामविलास आदि नौ व्यक्ति ने लाठी डंडे ढोका पत्थर से लैश होकर बिजली के केबल लगाने की पुरानी विवाद को लेकर मेरे लड़के संजय को घेर कर मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। परिजनों के द्वारा संजय को इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अहरोरा ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
पुराना दुश्मनी तो नहीं था सर। अब कुछ रंजिश यही गली गुली के अथवा में चल रही थी। पहले ही से एक आध दिन पहले ही हमको मालूम था। ग्यारह बजे रात के मार दिए सब।
ग्राम सरिया निवासी संजय बिंद की हत्या की सूचना पर मैं यहाँ घटनास्थल पर मौजूद हूँ। मेरे साथ स्थानीय पुलिस भी है। इस संबंध में संजय बिंद के परिवार द्वारा थाने में तहरीर भी दी गई है। नौ लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। तीन लोगों को हिरासत में ले लिया गया है। स्थानीय पुलिस यहाँ पर रह करके अन्य आवश्यक कार्रवाई की जा द्वारा की जा रही है।
दिल को दहला देने वाले हत्या की जानकारी मिलने पर पुलिस अधीक्षक दलबल के साथ गांव में पहुंचे। लिखित तहरीर मिलते ही नामजद तीन आरोपियों को हिरासत में ले लिया। गांव में शांति कायम रखने के लिए पुलिस और पीएसी की तैनात की गई है। फरार अन्य आरोपियों की तलाश की जा रही है। आरोपियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। INBCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।